गुड़ मॉर्णिंग फ्रेंस वेलकम बेक टू माई ब्लॉग कैसे हो आप सब लोग आशा करती हूं आप सब लोग ठीक होंगे अच्छे होंगे अभी सुबह के बजे ही 11 ता मैंने को लिया बहुत काम पा की है चलिए आप सब के साथ भी बात करतें पर इतना सारा बरतन गंदा हाकर पड़ा था अभी उभी उसको मेंने धुआ है अभी दूद गरम हो रहा है अभी यहांपर पानी गरम हो रहे भात होने के लिए अभी भात के बात और क्या-क्या सब्जी बना मुझे नहीं मालूम चलते हैं डखते हैं क्या होता है हम चाबल को हमेसा इससे दोते हैं जो भी खुरब चीज ह네 वह- इससे पाणी मे निकल जागका इससे पानी को निकल जाता है और पानी भी फुल गरम हो गया है भाप ही भाप निकल रहा है अभी चाबल को डाल देते हैं इसे पानी ठीके इसे बर्तन में लेकर फिर इसको सब चाबल जो भी लगागा बर्तन में वो भी गरम पानी में चला जाएगा अभी उसको ढग दोता है चाबल होने के लिए यहां पर दूद भी गरम हो गया है अभी मैंने भात ग्यास पर होने के लिए चड़ा दिया है अभी भात होता रहेगा मैं नहाया नहीं है अभी देखे मैं कल कहीं ड्रेस पहन कर घूम रहा हूं अभी जाता हूं नहाकर आता हूं उसके बाद आपको बात हो गया होगा साइद मैं तभी आपको दिखाऊंगा बात हो साइद हो गया होगा मुझे लगता है चले मैं नहाता हूं नहाकर आने के बाद आप से बात बता हूं नहाकर में आ गया अभी चलते हैं देखते हैं बात हुआ कि नहीं अभी बात नहीं हुआ है थोड़ा सा पानी दे गए और और थोड़ा फुटाना पुड़ेगा बात को उसके बाद जो कर बात होगा और अब मैं नहीं दिखा सकता क्यूंकि बहुत बहुत लेठ हो गया है अभी जोल्दी जोल्दी खाना बनाता हूं खाना बनाने के बाद खाने के बहुत आप सबसे बात करता हूं सब्जी है अच्छा केला और आलो के भुद्या अच्छा के अच्छा के बाता है अच्छा के बाता हूं अच्छा के बाता है अच्छा के बाता है अच्छा के बज़िया पापड़ दही खाने में मजा आ जाएगा अभी अभी सोकर उठा हूं इसलिए घूमने आ गया अभी कोई नहीं आ रहा है इसलिए मैं विडियो पना सकता हूं बीच बीच में लोग आ जा रहा है लोग मुझे घूर कर देख रहे हैं क्या कर रहा हूं मैं तो कुछ बोता है भी नहीं सकता इसलिए देख बैक केमरे से देखाते हूं शुरुद्वटा कैसे डूब रहे हैं हमारे स्कूल में भी लाइट जल गया रात बस होने ही वली है शुरुद्वटा फूल डूब गया है भी दिखाई नहीं दे रहे हैं देखिए हमारे गाओं का रात का नजरा देखिए कैसा लगा रात का नजरा हमारे गाओं का आज मैं चिनी पराठा बनने जा रहा हूं इसले मा आटे को गुंद रहा हूं आटे से पहले से ही नमक डाल दिया था मैंने अभी आटा नमक को मिला रहा हूं अभी पानी को कम कम डालेंगे मैं एक हाथ में मोबेल पोकड़ा हूं इसलिए मैं उस हाथ में पानी का पानी नहीं डाल पा रहा हूं आटे मैं इसलिए मैं इसी हाथ में ही पानी का उठा उठा कर डाल रहा हूं इसलिए मैं आटे गुंद कर आप सबसे बात करता हूं आटा बिलकुल परफेक्ट गूंद गया है गूंद गया है क्या गूंद गया है क्या बलते हैं हिंदी में मुझे नहीं बला देखें बिलकुल परफेक्ट गूंद गया है गूंद गया है जो भी है बिलकुल अभी मैं चिनी पराठा बना कर आप सबसे बात करता हूं यह है चिनी पराठा अब मैं चिनी पराठा खाता हूं ब्लोग भी एंड कर रहा हूं एहीं पर अभी बहुत जोर से नहीं दा रहे हैं और इसलिए आज का ब्लोग आसा लोगों को कैसा लगा फ्लीज लाइक केजिए शैर केजिए कोमेंट केजिए और मेरे चैनल को सब्सक्रा पीजे थेंक्यू सो माच पर वाचिंग बाए